दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका game of bitcoin चैनल में। आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स को फोकस करूंगा जो सोलाना चेन पर हैं बट वो अंडर द रडार हैं, हेवीली अंडर फार्म्ड हैं, तो उनमें आप स्टार्ट कर सकते हैं, पॉइंट्स वगैरह अर्न करना शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा स्क्रॉल ब्लॉकचेन की भी बात करेंगे, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि मार्क्स कैसे आपको वहां पर इंक्रीज़ करने हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो करिए सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपकी एक भी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिस ना हो। तो स्क्रॉल से ही स्टार्ट करते हैं। स्क्रॉल का आपको याद होगा कि मैंने कैनवस के बारे में आपको बताया था, जहाँ पर आप बैजेस वगैरह मिंट कर सकते हैं। बेसिकली आपको अपना वॉलेट कनेक्ट करना है और यहाँ पर आपका एक स्कोर आएगा, उसके साथ साथ आपको यहाँ पे बैजेस की ऑप्शन आएगी। जो कुछ भी एलिजिबल बैजेस होंगे ये टाइम टू टाइम अपडेट होते रहते हैं, तो उसको रेगुलरली चेक करते रहिए। जैसे ये वाला बैज मेरा अभी पेंडिंग है, इस पर जो भी आपका बैज पेंडिंग है उस पर जाइए, उस पर क्लिक करिए और मिंट कर लीजिए। बेसिकली ये एस बी टीज़ हैं जो आपके वॉलेट में एक क्रेडिबिलिटी की तरह यहाँ पर आपके पास आ जाएंगे, ताकि जब भी यहाँ पे एयर ड्रॉप होगी या कोई भी और इनको कंसिडर करना चाहेगा आपकी ऑन चेन रेपुटेशन को, तो इन बैजेस को वो देख सकता है। तो इस चीज़ को मिस ना करें। फिफ्टी परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट फ़ी पर जो आपको scroll canvas पे मिलेगा, उसके लिए कोड नीचे मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा स्क्रॉल ब्लॉकचेन का एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ चल रही है, वो है सेशंस। सेशंस के अंदर आपको यहाँ पे मार्क्स मिल रहे हैं। अभी जो चल रहा है सीज़न वन चल रहा है। सीज़न ज़ीरो जो था वो हिस्टोरिकल स्नैपशॉट्स पे बेस्ड था, यानी कि आपने कितनी गैस फ़ी वगैरह यूज़ करी है अभी तक स्क्रॉल के अंदर, उसके हिसाब से आपको कुछ पॉइंट्स वगैरह मिले थे। बट अभी जो यहाँ पर चल रहा है वो आप स्क्रॉल ब्लॉकचेन पर डैप्स को यूज़ करके पॉइंट्स वगैरह अर्न कर सकते हैं। तो जो सबसे सिंपल तरीका है और जो सबसे सेफेस्ट तरीका है स्क्रॉल ब्लॉकचेन पर मार्क्स अर्न करने का, ये जो है यहाँ पर ये मार्क्स डिस्प्ले कर रहा है। अभी मेरे दो सौ दो ही मार्क्स हैं, यहाँ पे ज़्यादा एक्टिव में नहीं था। तो सीज़न वन के अंदर यहाँ पर या तो आप एक्सचेंजेस पर कुछ स्वैप वगैरह कर सकते हैं, वहाँ से आपको मिल जाएंगे पॉइंट्स, नहीं तो आप सिंपली Aave पे जाके कुछ टोकन्स स्टेक कर सकते हैं। तो Aave पे जाएंगे, Aave पे जाके जो एलिजिबल टोकन्स हैं स्क्रॉल पर वो सिर्फ दो ही हैं, इथेरियम और यूएसडीसी। इनमें से जो भी आपके पास अवेलेबल है इथेरियम या यूएसडीसी, उसको आके सिंपली यहाँ पे सप्लाई कर दीजिए। जैसे कल मैंने यहाँ पे थाउजेंड डॉलर्स के आसपास सप्लाई किया है, तो आज मेरे होपफुली यहाँ पर मार्क्स अपडेट होने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप इसको सिंपली सप्लाई पे जाके इसको सप्लाई कर दीजिए। यहाँ पर आपको ए पी वाई भी मिलती रहेगी, जो भी यूएसडीसी की यहाँ पे one point five seven percent अभी चल रही है, तो ये तो आपको मिलती रहेगी। साथ ही साथ आपके यहाँ पे स्क्रॉल में मार्क्स भी इंक्रीज़ होते रहेंगे। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है पैसिव वे में यहाँ पर मार्क्स वगैरह इंक्रीज़ करने का, क्योंकि डेफिनेटली बैजेस का और मार्क्स का ही यहाँ पे सारा खेल होगा जब भी स्क्रॉल की एयर ड्रॉप आती है। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट पर, जो है इन्फिनिक्स। इन्फिनिक्स पे अभी क्रेट रन चल रहा है, जहाँ पर आपको एक अपना वॉलेट एसेंशियली क्रिएट करना है। पासकी बेस्ड वॉलेट है, यानी कि सीड फ्रेजेस पर आपको यहाँ पे ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है।
आपको सिर्फ वेबसाइट पे जाके एक अकाउंट क्रिएट कर देना है, आपके लोकल डिवाइस के अंदर की स्टोर हो जाएगी ऑटोमेटिकली। आप चाहते हैं तो आपके गूगल अकाउंट, सोशल अकाउंट से भी लिंक होके वहाँ पर भी चीज़ें स्टोर हो सकती हैं। तो सिंपली एक अलग से अकाउंट क्रिएट करके यहाँ पर कुछ ना कुछ अमाउंट यहाँ पे आके डिपॉजिट कर दीजिए। ये मल्टीपल ब्लॉकचेन सपोर्ट करता है, किसी भी चेन पर आके आप डिपॉजिट कर सकते हैं। आपको सिर्फ यहाँ पर टोकन सेलेक्ट करके कि कौन सा टोकन आप यहाँ पर डिपॉजिट करना चाहते हैं, सोलाना करना चाहते हैं सोलाना कर सकते हैं, या फिर आर्बिट्रम का कोई टोकन वगैरह यहाँ पर कर सकते हैं। कोई भी टोकन, और ये जितने भी आपके नेटवर्क्स हैं यहाँ पर जो भी कॉरस्पॉन्डिंग टोकन आप सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से यहाँ पे आपको नेटवर्क्स भी दिखा देगा। अगर मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल सोलाना ही सर्च करूँ तो यहाँ पे सोल अगर आप डालेंगे तो सोलाना पर सोलाना नेटवर्क आएगा, यहाँ पर आपको एक एड्रेस आ जाएगा, इसमें आपको डिपॉजिट कर देना है। या आपका ही वॉलेट है, कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं, पूरा का पूरा डिसेंट्रलाइज्ड है। तो यहाँ पे डिपॉजिट करने के बाद आपके यहाँ पे कुछ क्रेट्स की अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। तो मैंने अभी आज ही डिपॉजिट किया है इसके अंदर, मेरे ख्याल से हफ्ता भर ये और चलेगा। उसमें आप जितना अमाउंट डिपॉजिट करेंगे उसके हिसाब से यहाँ पर आपको क्रेट्स मिलने लग जाएंगे। पर अमाउंट डिपॉजिट करने के बाद यहाँ पे स्टेकिंग की ऑप्शन आएगी, यहाँ पे स्टेक का बटन आएगा, जैसे ये वाला बटन है, इस पर जब आप क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिकली आपका अमाउंट जो भी आपने किया है वो स्टेक हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे डिपॉजिट करने पर आपको स्टेकिंग करने पर यहाँ पे कुछ ना कुछ क्रेट्स मिलने लग जाएंगे और क्रेट्स को आप ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपको पॉइंट्स वगैरह मिलने लग जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर कुछ एनएफटी टिकट्स मिल रही हैं या फिर कुछ बूस्ट मिल रहे हैं। तो ज़्यादा देर नहीं बची है, अगर आप करना चाहते हैं तो इसमें कर सकते हैं। बट यहाँ पे एक कैच ये है, क्योंकि अभी ये इनिशियल स्टेजेस में नहीं है, ये काफ़ी आगे बढ़ चुका है, हफ्ते बाद ख़त्म हो जाएगा, इसलिए मेरे ख्याल से कम अमाउंट के साथ यहाँ पे आपको ज़्यादा बेनिफिट नहीं होगा। तो यहाँ पे तभी पार्टिसिपेट करिए अगर आपके पास ज़्यादा अमाउंट है, या फिर टोकन अमाउंट, जैसे मैंने हंड्रेड डॉलर डिपॉजिट करके देख लिया, कुछ ना कुछ अगर मिलना होगा तो इस अमाउंट से भी मिल जाएगा। तो इसको सिर्फ आप ट्राई कर सकते हैं, बट फ्यूचर में इस पर नज़र रख सकते हैं, क्योंकि एक well received well backed project है। 144 मिलियन डॉलर्स की यहाँ पे ऑलरेडी वैल्यू लॉक हो चुकी है। बट अभी के लिए हमारे पास कुछ ज़्यादा कुछ नहीं है यहाँ पर सिवाय फार्म करने के, और फार्म भी आपको हैवी अमाउंट से करते हैं तो यहाँ पे ज़्यादा फ़ायदा होगा। अब जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वो है Vault फाइनेंस। अब Vault Finance Solana बेस्ड है और काफ़ी अंडर द रडार है। इसके पॉइंट्स वगैरह आप फार्म कर रहे हैं अगर आप वी सोल होल्ड करते हैं तो। वी सोल हमने सैंटम पे कुछ होल्ड किए थे तो उसके ऑटोमेटिकली आपको कुछ ना कुछ पॉइंट्स मिले होंगे। आप जाके चेक कर सकते हैं अपने पॉइंट्स। Vault फाइनेंस पे जाके आप अपने जो पॉइंट्स हैं नीचे आपको दिखा देगा कि कितने पॉइंट्स आपने यहाँ पर अर्न किए हैं, उसको यहीं से आके क्लेम कर सकते हैं। बट इसके अलावा अभी भी इनकी पॉइंट फार्मिंग जो है वो चालू है। सिंपली आपको अपने वी सोल जो है आके स्टेक करने हैं Vault फाइनेंस पर और आप पॉइंट्स अर्न करना शुरू कर देंगे। अब डायरेक्ट पॉइंट्स आप वी सोल में कन्वर्ट करके उसको स्टेक करके कर सकते हैं, बट और भी एडिशनल तरीके हैं यहाँ पे जिनके थ्रू आप यहाँ पे पॉइंट्स अर्न कर सकते हैं। हर एक यहाँ पे डैप को अलग से पॉइंट्स एलोकेट किए गए हैं, तो जितने भी आप यहाँ पे डैप्स यूज़ कर सकते हैं या हर एक चीज़ में हर एक टाइप में एक डैप यूज़ करके आप उधर से भी पॉइंट्स एक्यूमुलेट कर सकते हैं। एन एक्स फाइनेंस आप लोगों को याद होगा, एन एक्स फाइनेंस मैंने पिछले एक वीडियो में कवर किया था, यहाँ पर मैंने आपको यहाँ पे एयर ड्रॉप के बारे में बताया था। इनकी एन एक्स में अब वी सोल भी ऐड हो गया है। उस दिन जब मैंने आपके लिए वीडियो बनाया था तो सिर्फ जे एल पी था, तो वो पुराने वीडियो को भी मैं लिंक कर दूंगा। एन एक्स फाइनेंस के बारे में भी आप पूरा आइडिया ले सकते हैं। यहाँ पे भी एयर ड्रॉप आप कर ही सकते हैं इसमें पार्टिसिपेट। साथ ही साथ आपकी वी सोल अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो वी सोल की भी फार्मिंग चालू हो जाएगी। तो एन एक्स फाइनेंस यूज़ करके आप वी सोल की फार्मिंग पॉइंट्स यहाँ पे कर सकते हैं। ये तो एक तरीका हो गया। दूसरा है यहाँ पर Meteora, जो कि है डेक्स पूल जो मैं यूज़ करूँगा, और यहाँ पर इसके अलावा है आपका जो नॉर्मल स्टेकिंग है वी सोल और सोल की लिक्विडिटी में, वो मैं Saber DAO यूज़ करूँगा, क्योंकि Saber DAO अगर आप यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको Vault Points यानी कि vPoints तो मिल ही रहे हैं, साथ ही साथ आपको सेबर टोकन्स भी कुछ पर डे के हिसाब से यहाँ पर मिल रहे हैं। तो एक ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे मल्टीपल चीज़ें फार्म करने की। तो इसमें कैसे पार्टिसिपेट करना है यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप सबसे पहले तो आपके पास अगर सोलाना है तो आप उसको we soul में कन्वर्ट कर सकते हैं। मेरे पास तीन सोलाना है तो मैं फिफ्टी परसेंट के आसपास यहाँ पर करूँगा कन्वर्ट वी सोल के अंदर, ताकि लिक्विडिटी जब मैं ऐड करूँ तो मेरे पास इक्वल प्रोपोर्शन हो वी सोल का और सोलाना का। तो इसको सोलाना को हम यहाँ पे स्वैप कर देते हैं वी सोल के अंदर। तो ये वन पॉइंट सिक्स सोलाना मैंने कन्वर्ट कर दिया यहाँ पर वी सोल में। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले जाऊँगा Meteora में, जहाँ पे मैं लिक्विडिटी प्रोवाइड करूँगा। Meteora का यहाँ पे एक एडवांटेज ये है कि अभी तक इन्होंने कोई पॉइंट सिस्टम ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया है, बट ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म्ड है कि बैकएंड में जो लोग भी यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइड कर रहे हैं उनको कुछ ना कुछ पॉइंट्स ऑटोमेटिकली मिल रहे हैं। तो जब भी यहाँ पर पॉइंट सिस्टम अनाउंस होगा तो रेट्रोस्पेक्टिवली जितना भी आपने इसमें पार्टिसिपेट किया होगा उसके हिसाब से आपको ऑलरेडी पॉइंट्स यहाँ पर मिल जाएंगे। तो Meteora एक काफ़ी अच्छी ऑप्शन है यहाँ पे under the radar under farmed वाली चीज़ को यहाँ पर एक्यूमुलेट करने की। तो सिंपल सा यहाँ पे स्टेप है, सोल we soul के यहाँ पर मैं पूल में जाऊँगा, इधर पोजीशन मुझे ऐड करनी है तो यहाँ पर मैं डाल दूँगा पॉइंट फाइव सोलाना के कॉरस्पॉन्डिंग we soul, यहाँ पे इसको कर देते हैं ऑटोफिल। तो पॉइंट फाइव सोलाना और पॉइंट फाइव we soul मेरा यहाँ पर ऐड हो जाएगा लिक्विडिटी पूल में। तो इससे मेरी Meteora की भी जो पॉइंट्स अभी तक ओपन नहीं हुए हैं उसकी फार्मिंग तो यहाँ पे चालू हो ही जाएगी। उसके अलावा यहाँ पर vPoints भी मुझे मिलने लग जाएंगे। तो पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव हमने डाल दिया, यहाँ पे इस रेंज के अंदर हमने इसको सेट कर दिया। ये ऑलमोस्ट स्टेबल कॉइन की ही तरह है, यहाँ पे इम्परमानेंट लॉस होने के चांसेस कम है, क्योंकि we soul जो है वो एक तरीके से आप रैप्ड वर्जन सोलाना का समझ लीजिए, तो ज़्यादा यहाँ पर मूवमेंट नहीं होगी। बट जो भी यहाँ पे आप लिक्विडिटी ऐड करेंगे, जो भी ट्रांजैक्शंस वगैरह होंगी, उसमें जो भी फ़ी जनरेट होगी सोलाना में we soul में, वो आप यहाँ पर आके क्लेम कभी भी कर सकते हैं। तो हमने ये लिक्विडिटी पेयर यहाँ पे Meteora पे ऐड कर दिया। अब वापस जाएंगे यहाँ पे Vault Finance में, इधर नीचे अगर हम स्क्रॉल करें तो यहाँ पर इसमें आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपके जितने भी पॉइंट्स होंगे वो जनरेट होते रहेंगे। तो ये हमने यहाँ पर पूल ओपन किया, यहाँ पे कभी भी आप विड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी लॉकिंग वगैरह पीरियड नहीं है। तो ये तो हो गया एक तरीका। अब जो दूसरा है, यहाँ पर आप Saber DAO के अंदर यहाँ पे आके we soul Solana again same cheese liquidity provide करके उसको स्टेक करके यहाँ पर आके भी स्टेक कर सकते हैं। तो जब हम जाएंगे यहाँ पे Saber DAO में, Saber DAO में हम यहाँ देख सकते हैं सोल और we soul का लिक्विडिटी पूल है, इसको करेंगे व्यू। तो यहाँ पे हम सोलाना डाल देते हैं पॉइंट नाइन, क्योंकि हमें कुछ फ़ी के लिए भी यहाँ पर छोड़ना है, और यहाँ पे we soul भी हम डाल देते हैं पॉइंट नाइन। तो इसको कर देंगे हम यहाँ पर डिपॉजिट। तो ये जो लिक्विडिटी है हमारी सोल और we soul की Saber DAO के ऊपर यहाँ पर ऐड हो गई। अब इसी लिक्विडिटी को हमें बेसिकली यहाँ पर आके vPoints के अंदर, Vault के अंदर हमें आके डिपॉजिट करना है। तो इसको एक बार यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं, इसको करेंगे यहाँ पर ओपन। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं वन पॉइंट सेवन मेरे पास लिक्विडिटी पेयर आ गया यहाँ पे। इसको मैक्सिमम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे कर देंगे डिपॉजिट। तो ये डिपॉजिट यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब मुझे ऑटोमेटिकली vPoints भी मिलने लग जाएंगे पर डे, साथ ही साथ मुझे यहाँ पर सेबर पॉइंट्स भी मिलने लग जाएंगे पर डे। ये रियल टाइम पे अपडेट होंगे, तो यहाँ पे आपको पॉइंट्स इमीडिएटली दिखने भी लग जाएंगे। और जो बाकी के Meteora वगैरह के पॉइंट्स हैं ये पर वीक यहाँ पर अपडेट होते हैं। जो भी आपके पॉइंट्स हैं हम यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि आपके कितने पॉइंट्स यहाँ पर क्लेम हुए हैं। टाइम टू टाइम आके इफेक्टिवली आपको यहाँ पर आके रिवॉर्ड जो है वो क्लेम करने पड़ेंगे। तो ये रिवॉर्ड सेक्शन में देख सकते हैं कि ये पॉइंट्स मेरे यहाँ पर इंक्रीज़ होने स्टार्ट हो गए। तो इनको क्लेम करने के लिए जो आपके यहाँ पे प्रोफाइल में डिस्प्ले होंगे, आपको बीच बीच में आके इसको क्लेम करना पड़ेगा। तो इतना आसान है यहाँ पर मल्टीपल प्रोटोकॉल्स को यहाँ पर फार्म करना। हेवीली अंडर फार्म्ड है। अगर आप Twitter पे भी फॉलोअर्स देखेंगे तो Saber DAO के सिर्फ डेढ़ हज़ार फॉलोअर्स हैं, यहाँ पे Vault के सिर्फ छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार फॉलोअर्स हैं। तो ज़्यादा लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं, बट यहाँ पे रिस्क भी आ जाता है। हालांकि ये well backed well audited projects हैं, बट फंड्स उतने ही यहाँ पर डालें जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं लूज़ करने का, क्योंकि प्रोटोकॉल्स आए दिन हैक वगैरह होती रहती हैं, तो उसकी कोई गारंटी यहाँ पर नहीं है। बट यहाँ पर पॉइंट्स फार्म करना चाहते हैं तो ईजीली आके इसको आप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.